नमस्कार दोस्तों मैं फुजीत कुमार सिंग एडवांस एक्सल ट्रेनिंग सेंटर आई पीटी एक्सल स्कूल से आपका स्वागत करता हूँ हमारे इस यूटूब वीडियो टिक्टोरियल में जहां आप सीखते हैं कम्प्लीट एडवांस एक्सल और हम बात करेंगे डेटा इस वीडियो में हम आपके साथ डिसकॉस करेंगे डेट फंक्शन सबसे पहले हम पावर वीडियाई में गेट डेटा पर जाते हैं और हम एक डेटा को कनेक्ट करते हैं लोकेशन पे गया है डेटा उसलेक्ट करते हैं और जो लोग पहली बार मेरी चैनल पर आएं उनसे में रिकेस्ट करूंगा कि प्लीज मेरी चैनल को स्काइब कर लिजिएगा और वीडियो अच्छा लगा तो लाइक किजिएगा तो यहां पे डेटा पर आते हैं और हमने य को सेलेक्ट करके हमने इसके लोड कर लिया तो जैसे कि अभी आपना डेटा लोड हो रहा है अब मैं डेटा भी इसमें जाता हूं तो मेरी सीट पर आप देख रहे हैं कि डेज है मॉन्त यर है और डेट तो बीध यहां पर लेकिलह हो सकता है कि यहां पर नहुं लिधा का कौलन डैटा में था प्रट मेंने इसपाल को डिलीट कर देता हूं बेट youtube अगर मॉनन आने डेट के बास नहीं है और मुझे रिपोर्ट बनानी है date की हिसाब से, क्योंकि मिरे पास data है, year, month year, date और month किनों अलग-अलग है मैं चाहता हूँ, combine करके date बनाओ, तो मैं modeling में जाओंगा, और यहाँ पे new column पे क्लिक करूँगा और यहाँ पे column दिख़़ा है तो इस column के जगह पे मैं select करूँगा date और यहाँ पे date का formula लगा हूँआ सबसे बेरे year, तो मैं यहाँ पे year select कर लिया month, जहाँ मैं किएगा month में इस month को नहीं select करना है, क्यों? क्योंकि अगर भी इस month को select करते हैं तो month का formula लिकिसके सामने fx लगा हूँआ है मैं तो यह formula है और यहाँ पे seat का assemble लगा हूँआ इसको मतलब कि यह seat है और फिर date date और फिर हम इसको select करके end रमार आपके सामने date आगे है बट date जो है date की format में नहीं है तो इसको select करके यहाँ date type, date and time है तो इसमें सिर्फ मैं date कर देता हूँ तो इसमें time बगरा नहीं आएगा अब मैं visualization पे जाता हूँ और मैं date को रखता हूँ और इसमें मैं इसमें लेजिए sales को रखता हूँ आपके सामने हमारा report बन गया yearly मैं इसमें क्लिक करता हूँ तो यह हमारा quarterly हो जाएगा और फिर एक बड़ा क्लिक करता हूँ कि हमारा मंतली हो जाएगा तो date रणने से फैदा होता है कि आप quarter में, year में date में change कर सकते हैं यह इस तरह से तो हमने date formula को लगाया और हमने अलग-अलग date को आपस में combine किया इस video के अंदर में तो वीडियो अच्छा लगा तो like कीजिएगा चैनल को subscribe कीजिएगा और इसके तरह के doubt हो, question हो, या फिर आप Power BI सीखना चाहते हो या फिर एडवांस दिक्सन सीखना चाहते हो मेरे साथ live online तो मुझे join कर सकते हैं मेरे website iptindia.com पर वहाँ पर चाहिए demo class का form भरे एक दो class demo है फिर हम बाकिजिएओ पर discuss करेंगे demo class के बाद